Hello friends, welcome back to our channel. So आज हम इस वीडियो में बात करेंगे HFCL के बारे में। HFCL हमने काफ़ी बार अपने चैनल पर कवर किया है, आप सभी को पता है। और HFCL में हमने हमने जो लास्ट वीडियो बनाई थी उसमें मैंने बताया था I think hundred and twenty का target, हंड्रेड एंड ट्वेंटी और उसके बाद हंड्रेड एंड फोर्टी। अगर वो वीडियो आपने देखी होती तो आपने ज़रूर हंड्रेड एंड ट्वेंटी के आसपास प्रॉफिट बुक किया होता, क्योंकि हंड्रेड एंड सेवनटीन, हंड्रेड एटीन के आसपास ये हाई लगा के उसके बाद इसने अपनी रैली को फिजल आउट किया है। तो चार्ट्स पर बहुत क्लियरली आपको पता चलता है कि टारगेट्स क्या हैं। अगर टारगेट्स के आसपास अगर आप प्रॉफिट बुक कर लेते हैं या फिर पार्शियल प्रॉफिट बुक किया होता है तो वापस से री एंट्री का मौका दे रहा है HFCL। इन सारी ही बातों को हम डिटेल में चर्चा करेंगे, बट इससे पहले हम इसमें डिटेल में चर्चा करें, I would request all of you to subscribe my channel and hit the bell icon, because जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। इसके अलावा आपको पता ही है, इसी तरह के आइडियाज़ मैं अपने हर वीडियो में देता हूँ। इससे पहले भी मैंने आपको जो बताया है, हमने बात की थी जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के बारे में, हमने बात की एल आई सी के बारे में, हमने बात की बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में, और ना जाने ना जाने कितने ही शेयर्स के बारे में हमने डिस्कस किया है इसी चैनल पर, और काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी देखने को मिले हैं। एक डिस्क्लेमर आप ध्यान रखिएगा कि पीएनबी में अब मैं अपनी हंड्रेड परसेंट पोजीशन एग्जिट कर चुका हूँ, because थोड़ा सा बियरिशनेस दिख रही है मेरे को पीएनबी में, और उसी पैसे को मैंने भी कोल इंडिया में लगा दिया है। तो जैसे मैं आपको हर बार बताता रहता हूँ, उसी तरह से मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कि भाई पीएनबी से निकल के मैं भी कोल इंडिया में चला गया हूँ, और कोल इंडिया में मुझे अच्छा लग रहा है चार्ट पैटर्न्स। बट ये सारे डिस्कशंस और ये सारी चीज़ें आप अपने रिस्क प्रोफाइल के हिसाब से लीजिएगा और अपने financial advisor से डिस्कस करके ही कोई पोजीशन लीजिएगा। तो आज की बात करते हैं HFCL के बारे में। HFCL हमने बहुत निचले स्तरों पर पकड़ा था और HFCL में हमने काफ़ी अच्छे टारगेट्स भी पकड़े थे। हंड्रेड एंड ट्वेंटी के आसपास का मैंने target आपको बताया था जैसा पिछली वीडियो में, वो उसके आसपास जाके फिर ये नीचे आया है और अब जो है ये एक अच्छे लेवल्स पर आ चुका है। अगर आपको एंट्री करने की मिस आउट हो गया था पिछली बार, तो मुझे लगता है कि अच्छा मिड कैप है और जहाँ पर कि एक अच्छे लेवल्स पर खड़ा है, जहाँ पर आपका रिस्क रिवॉर्ड काफ़ी अच्छा हो जाता है। अगर आपने पोजीशन नहीं बनाई है तो आप इसको बिल्कुल अपने रडार पर रख सकते हैं, अपनी वॉच लिस्ट में रखिए। और यहाँ पर एक स्टॉप लॉस जो आपके लिए बनता है कायदे का, वो बनता है एटी एटी टू रुपीज़ के आसपास। एटी एटी टू क्यों बोल रहा हूँ मैं, क्योंकि एटी एटी टू ही इसका है two hundred EMA. Two hundred EMA बहुत इंपॉर्टेंट लेवल होता है और आपने देखा होगा किस तरह की गिरावट ये आई एक तरफा, बट कहाँ पर होगी ये ब्लू कलर की लाइन के आसपास। ये ब्लू लाइन जो है ये इसका टू हंड्रेड एमा है, जो कि मैं हर बार बताता हूँ। अगर ये टूट जाए और नीचे सस्टेन करने लगे कोई भी स्टॉक <clears throat> तो आपको थोड़ा सा कॉशियस होना है, बट अदरवाइज़ ये जैसे ही आप देखेंगे टू हंड्रेड एमा को टच किया, एटी रुपीज़ तक गया और एटी रुपीज़ जाने के बाद तुरंत टू हंड्रेड ईमा के ऊपर जाके क्लोजिंग दी। तो इस जो रेड कैंडल ने क्लोजिंग दी थी, जो परसों की रेड कैंडल थी इनफैक्ट वेंसडे की थर्टीन मार्च, उस रेड कैंडल का क्लोजिंग कहाँ आई थी? एटी थ्री रुपीज़ सेवेंटी पैसा। लो आया था एटी रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसा। तो आप देख सकते हैं ये एक लेवल है टू हंड्रेड एमा जो कि टूटना नहीं चाहिए। तो आपके लिए रिस्क रिवॉर्ड बहुत बढ़िया है। अगर HFCL में आप एंट्री बनाना चाहते हैं तो आप ये देखिए ग्रीन कलर की कैंडल जो आपने देखी होगी थर्सडे के दिन, उसी दिन ये एट परसेंट चला है। और एट परसेंट क्यों चला है? क्योंकि ये टू हंड्रेड एमा पे ही सपोर्ट लेके और फिर ऊपर चलना शुरू हुआ है। फ्राइडे के सत्र में इसने बिल्कुल कुछ नहीं किया है, ना पॉजिटिव ना ना नेगेटिव, कुछ भी नहीं कर रहा है। बट हाँ, आप अगर निफ्टी देखेंगे तो निफ्टी नेगेटिव में क्लोज हुआ था। बट अगर आप देखेंगे HFCL तो HFCL बिल्कुल शांत रहा है, जो कि स्ट्रेंथ शो कर रहा है, क्योंकि निफ्टी में अगर नेगेटिव रुझान था बट इस कंपनी के शेयर में बिल्कुल नेगेटिविटी नहीं दिख रही है, because I am sure कि लोग इसको ख़रीद रहे हैं, राइट। सो ये भी एक इंडिकेशन होता है कि स्ट्रेंथ दिखाता है अपने चार्ट्स पर। तो ये एक डेली के चार्ट पर तो बहुत बढ़िया लग रहा है। हालांकि अगर आप डेली के चार्ट पर आरएसआई देखते हैं तो अभी भी मोमेंटम मिसिंग है, थर्टी नाइन का आरएसआई ही है, बट इसको बिल्कुल अपने रडार पर रख सकते हैं। हो सकता है मैं भी इसमें एंट्री करूं और एक्यूमुलेट करना शुरू करूं टिल एटी रुपीज़, और एटी रुपीज़ को अगर तोड़ेगा तो फिर इसमें से निकलने का टाइम आ जाएगा। तो जो भी आप डिसीजन लीजिए अपने financial advisor से डिस्कस करके ही लीजिएगा, because हो सकता है इसमें मैं एंट्री कर जाऊँ। अभी मेरी कोई पोजीशन नहीं है HFCL में, तो ये भी ध्यान रखिएगा। एक बार अब बात करते हैं इसको वीकली के चार्ट पर। वीकली के चार्ट पर कैसा पॉइज है, तो वीकली के चार्ट पर भी आप देखेंगे तो एक इंपॉर्टेंट लेवल था जो था इसका 50 week exponential moving average. 50 week exponential moving average भी कहाँ आ रहा है? एटी रुपीज़ पे आ रहा है। तो आप देख सकते हैं एटी रुपीज़ की इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा है। और अगर अब इसको ऊपर चलना है तो एक लास्ट हर्डल है twenty week exponential moving average जो आता है नाइन्टी रुपीज़ नाइन्टी पैसा, मतलब नाइन्टी वन रुपीज़ पकड़ के चलिए, नाइन्टी वन रुपीज़ के ऊपर चलना शुरू होगा तो इसमें वापस से मोमेंटम रिज्यूम हो सकता है, और मोमेंटम रिज्यूम होगा तो आपको अच्छा खासा पैसा देखने को बनेगा। तो ये एक अगर आप देखते हैं ये एक ज़बरदस्त स्टेज पर है, एक ज़बरदस्त लेवल पर है। तो इसमें आप बिल्कुल पोजीशन में एंट्री करने के बारे में भी सोच सकते हैं। और इसमें अगर आप बने हुए हैं तो पोजीशन से निकलने का टाइम तो निकल गया, अब तो वापस से रिज्यूम हो रही है, फ्रेश जो वेव है वो वापस से रिज्यूम हो रही है, तो इसमें आप बिल्कुल बने रह सकते हैं। तो ये हो जाता है वीकली का चार्ट। वीकली के चार्ट पर भी अगर आप देखते हैं तो फिफ्टी वन फिफ्टी टू के आसपास का आरएसआई है। अगर 91 के ऊपर चलना शुरू होगा तो एक बहुत बढ़िया रैली आएगी इसमें, और फिर आपको हो सकता है वापस से हंड्रेड रुपीज़ तक लेके जाए और उसके बाद hundred and seven, hundred and ten तक की रैली देखने को मिल सकती है। तो ये वीकली का चार्ट भी हो जाता है जो कि बहुत अच्छा लग रहा है।
तो वीकली के चार्ट पर अच्छा लग रहा है, बट हाँ मोमेंटम अभी जब आएगा, जब ये आर एस आई थोड़ा सा और इसमें पुश देगा और उसमें फिर आपको देखने को मिलेगा कि हाँ अच्छा खासा आपको इसमें मोमेंटम जारी रहेगा HFCL में। तो सारे ही मिड कैप में आपको एंट्री नहीं करनी है। चुनिंदा मिड कैप या चुनिंदा स्मॉल कैप में अभी भी अपॉर्चुनिटीज़ बन रही हैं जहाँ पर कि सब कुछ बढ़िया लग रहा है, सिर्फ एक ओवरऑल गिरावट के चलते ये सारे स्टॉक्स भी गिर गए हैं। एक बार मंथली के चार्ट पर देखते हैं, मंथली के चार्ट पर सपोर्ट कहाँ है। तो मंथली के चार्ट पर सपोर्ट जो आ रहा है वो आ रहा है सेवेंटी सिक्स रुपीज़ फिफ्टी पैसा, जो कि इसका twenty month exponential moving average है। तो आप वो तो बहुत दूर है, मेरे को लगता नहीं है अभी एटी रुपीज़ को भी तोड़ना चाहिए। अगर एटी तोड़ेगा तो फिर सोचेंगे कि क्या करें, बट अभी जो ये मंथ की कैंडल है, ये मंथ की कैंडल अभी भी थोड़ा सा रेड है और काफ़ी बड़ी कैंडल है। ये मुझे लगता है ये रिट्रेस हो जाएगी और रिट्रेस होके एटलीस्ट सौ रुपये तक, हंड्रेड रुपीज़ तक की रैली तो दे सकती है। जब ये मंथ की जो ये कैंडल है ये रिट्रेस होके हंड्रेड रुपीज़ के आसपास अगर क्लोज होती है तो बहुत ही अच्छा इंडिकेशन है। और आर एस आई भी देखते हैं तो आर एस आई भी सिक्सटी के आसपास है। तो मंथली कैंडल पर अभी भी कोई दिक्कत नहीं लग रही है और अगर आपके पास पोजीशन है तो बिल्कुल घबराएं नहीं, बिल्कुल बने रहें। और ये जो एटी रुपीज़ वाला मैंने आपको स्टॉप लॉस बताया है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट स्टॉप लॉस है, बिल्कुल हल्के में मत लीजिएगा एटी रुपीज़ के स्टॉप लॉस को, बिकॉज ये काफ़ी fifty week exponential moving average भी वहीं पर आ रहा है, two hundred day exponential moving average भी वहीं आ रहा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, इसलिए मैं बार बार आपको बता भी रहा हूँ। तो ये HFCL का चार्ट हो जाता है। मेरे ख्याल से अभी बहुत अच्छे से पॉइज्ड है और इस तरह के चार्ट्स में अगर आपको गिरावट आती है एटी रुपीज़ तक का एक्यूमुलेशन जोन है, उसके बाद निकलने का टाइम है। बट हाँ, इसमें आप बिल्कुल धीरे धीरे करके निबलिंग कर सकते हैं और उसके बाद इसमें काफ़ी अच्छा पैसा बन सकता है। तो इसमें जो पहला TARGET आएगा वो आएगा हंड्रेड, उसके बाद हंड्रेड टेन, हंड्रेड टेन के बाद हंड्रेड ट्वेंटी। ये तीन टारगेट्स भी आप ध्यान रखिएगा और ये तीन टारगेट्स के साथ ही आप इसमें बने रह सकते हैं। तो ये हो जाती है HFCL। अगर आपकी भी कोई क्वेरी है तो आप मुझे बिल्कुल लिख सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो बिल्कुल मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, बिकॉज आप मेरे चैनल पर आ रहे हैं बट मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो वो एक दरख्वास्त रहेगी, बिकॉज ये जो सस्टेन्ड एफर्ट्स हैं वो जब भी होंगे जब आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे और सपोर्ट भी करेंगे। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Will see you in the next video. Thank you so much for watching this video.